आज हम जो है दक्षिण शैली संबंधी जो है महत्वपूर्ण जो है पेंटिंग आपके सामने लाए हैं और ये ट्रिक आप लोग के लिए बहुत काम आएगा, क्योंकि मोस्टली बहुत सारे स्टूडेंट्स जो पेंटिंग को यो जो तिथियों को याद करने में बड़ी दिक्कत होती है, या पेंटिंगों को याद रखने में बहुत दिक्कत होती है, तो ये वीडियो आप लोग के लिए बेस्ट है। जितने भी स्टूडेंट जो है BFA entrance की तैयारी कर रहे हैं, खासतौर पर सीयूईटी को लेकर, उनके लिए बेस्ट है। इसके अलावा जो भी यदि आप यूनिवर्सिटी fine Arts की तैयारी कर रहे हैं तो ये पेंटिंग आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम पेंटिंग को देख लेते हैं, उसके अलावा जो है हम उसकी ट्रिक को देखेंगे कि कौन सी ट्रिक है, कौन सा ऐसी लाइन है जिसको याद करके हम सारी पेंटिंगों को याद कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं।
तो सबसे पहले हम दक्षिण शैली की पेंटिंग की बात करते हैं। तो पेंटिंग में देखो, एक पेंटिंग है मित्रों, ये जो है सुल्तान आदिल शाह जो है द्वितीय प्लेइंग तंबूरा तंबूरा खेल रहे हैं इस पेंटिंग में जो है। और इसमें एक जगह जो है का दिखाया गया है कि जो है यहाँ पर लिखा है कि फारूक बेग मतलब भीख मांग रहे हैं। ये एक पेंटिंग है जो नेशनल म्यूजियम में जो है यहाँ पर रखी गई है। तो ये पेंटिंग आप देख सकते हो, पेंटिंग में क्या दिखाया जा रहा है आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट पेंटिंग है उसमें क्या देखने को मिल रहा है, अब ये पेंटिंग देख सकते हो, बड़ा पेंटिंग में डल सा जो है दिख रहा है। पेंटिंग का नाम क्या है, तारीफ ए हुसैनी जो ये पेंटिंग है जो है, आ, यहाँ पे मैं कह सकता हूँ जो है सिंहासन पर बैठे हुए जो है राजा हैं। तो ये एक पेंटिंग जो है इसमें दिखाया जा रहा है किस तरीके से जो है लगता है किस तरह से नष्ट हुई हुई है इसमें, और राजा का जो चेहरा है काफ़ी डल तरीके का हुआ है। इसमें नारी को भी आप देख सकते हो। तो इसमें किस तरह से चित्रण किया गया इसको आप अच्छे से ऑब्जर्व कर सकते हैं। यदि नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें नेक्स्ट पेंटिंग की, तो इसमें आप देखा देख सकते हो पेंटिंग का नाम है जो है the thrones position, मतलब ये कहने का मतलब है राजा का सिंहासन जो पेंटिंग है ये आप देख सकते हो। और ये 1570 की ये पेंटिंग है जिसमें आप देख सकते हो को राजा बैठा हुआ प्लस जो है खेती हो रही है और बाकी इस तरह से क्रम वाइज इस पेंटिंग को रखा गया है। पेंटिंग के बारे में आप ध्यान दे सकते हो पेंटिंग में क्या क्या है। फिलहाल में मुझे दिखाना है कि पेंटिंग कौन कौन सी है जिसको आप ध्यान रख सकते हो। इसके अलावा हम नेक्स्ट पेंटिंग को हम दिखाना चाहेंगे आपको सामने। ये पेंटिंग बहुत ही सुंदर देखने में लग रही है और इसमें जो फूलों का चित्रण और इसमें जिस तरह का ये चित्रण हुआ है वाकई में काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो योगिनी पेंटिंग का नाम है जो सत्रहवीं सेंचुरी में जो है इसको क्रिएट की गई है और किस जगह पर रखी गई है ये भी आप ध्यान दे पाएंगे। इसके अलावा हम नेक्स्ट पेंटिंग को हम देख पाएंगे कि डांसिंग मतलब मोहम्मद कुलीब शाह के सामने जो है नाच नाचते हुए जो एक पेंटिंग है जो आप देख सकते हो, ये नृत्य बड़ा ही अनोखा फ्लैट टाइप का ये पेंटिंग लग रहा है जिसमें हर चीज़ को जो फ्लैट फ्लैट जो है प्रयोग में लाया गया है। तो काफ़ी अलग सा ही ये पेंटिंग है जिसको आप ऑब्जर्व कर सकते हो, देख सकते हो कि किस जगह पर रखी गई, जैसे कि ना लिखा लंदन यूके में रखी गई ये पेंटिंग और गोलकुंडा से जुड़ा हुआ है ये। तो यदि हम नेक्स्ट पेंटिंग यदि बात करते हैं तो ये जो पोएट इन द गार्डन जो है और ये जो है मोहम्मद अली का है जो है गोलकुंडा से लिया गया है, जिसमें आप देख सकते हो कि ये जो कवि है चिंतन कर रहे हुए हैं और इसके पीछे बैकग्राउंड में जो फ्लावर का जिस तरह से चित्रांकन किया गया है, ये आप देख, नीचे भी कुछ बहुत सारी चीज़ें जो यहाँ पर रखी गई हैं जिसको आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसके अलावा ये आप देख सकते हो पेंटिंग किस सन की बनी है, 1605 से 15 के बीच जो है ये बनी हुई है, यूएसए में रखी गई है। और इसके अलावा कंपोज साइड हॉर्स आप देख सकते हो कि कैसे जो है एक घोड़े के अंदर जो है पर्सन को उसमें उकेरा गया है, बनाया गया। बैकग्राउंड में जिस तरह से पशु को रखा गया है, जैसे कंपोज किया है, तो ये कंपोज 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 जो हाउस जो है ये काफ़ी अलग जो है ये घोड़ा दिखाया जा रहा है। जिसके अलावा नेक्स्ट पेंटिंग आप देख सकते हो कि सुल्तान इब्राहिम आदिल जो है द्वितीय हॉकिंग जो है ये पेंटिंग काफ़ी सुंदर जो है बैकग्राउंड में और पहाड़ों का जो चित्रण बहुत ही अच्छे तरीके से किया है। जैसे घोड़े का जो रंग देख सकते हो किस रंग का जो है किया गया, काफ़ी सुंदर बनाने के लिए इसमें किया गया है। तो इस पेंटिंग का नाम ये है। और इसके अलावा इस पेंटिंग में जो है तिथि मेंशन नहीं किया गया है, तो और यदि हम ट्रिक में देखेंगे तो ट्रिक में भी जो है वो तिथि को जो है हम इसको अलग रखे हैं। एंड रागनी जो है पाठशाला राग हिंदोला से जुड़ा हुआ जो पेंटिंग है, इस ये भी आप देख सकते हो कि ये पेंटिंग जो है किस सन के है, जो 1590 में जो है कि 1590-95 के अराउंड में जो है बनी हुई है पेंटिंग। इसमें देख सकते हो फ्लैट टाइप का जो है दिख रहा है, इसमें पर्सपेक्टिव का कोई नहीं है। इसमें हाथी आप देख सकते हो किस तरह से दिख रही है, महिलाएं किस तरह से, बैकग्राउंड किस तरह का, बड़ा डल टाइप का कलर यूज हुआ है। इसमें गोल्डन रंगों का प्रयोग हुआ है, जो गोल्डन रंगों का प्रयोग में लाया गया है। एंड नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं तो आप पेंटिंग आप देख सकते हो, जैसे हम लोग ये पेंटिंग जो देख रहे थे वो ये पेंटिंग आपने देख लिया। इसके अलावा नेक्स्ट पेंटिंग थी मित्रों, ये कौन सी पेंटिंग थी? हाँ, ये पेंटिंग का नाम है सुल्तान अब्दुल्ला कुतुब शाह जो कि पेंटिंग है, जिसमें आप बैकग्राउंड में जो देखोगे डल टाइप का यूज हुआ था कि इस पेंटिंग पे क्षति पहुंची, इसमें निशान दिखाई दे रहे हैं जिस तरह से फोटोग्राफी की गई। और देखो बॉर्डर जो है गोल्डन ट्रिक से किया गया है और नीले रंग पर जो है। और आप देखोगे कि कितने शानदार तरीके से बैठे हुए हैं, इनके जो कपड़े के वेश वो काफ़ी डिटेलिंग के साथ बनाया गया है। इसके अलावा आप नेक्स्ट पेंटिंग देख सकते हो, हजरत जो है निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरू का ये पेंटिंग है, जिसके अंदर आप देख सकते हो कि बैकग्राउंड में किस टाइप का किस रंग का प्रयोग किया, फूल पेड़ पर जो फूलों का जो चित्रण है, फूल या फल का जो चित्रण है वो किस टाइप से है, और जो अमीर खुसरो है वो किस तरीके से बैठे हुए हैं, नीचे क्या है, और ये जो जो लिए हुए हैं वो उसको क्या कहते हैं, ये सब चीज़ें जो है आप लोगों को ध्यान में रखने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये सारी चीज़ें मैंने पेंटिंग दिखाने का मेन मकसद था कि ताकि आप इसको ध्यान रखें। अब हम लोग ट्रिक की ओर चलते हैं, चलिए ट्रिक को ध्यान देंगे, क्योंकि ट्रिक जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ताकि हम इन सारी पेंटिंगों को ध्यान में रख सकते हैं।
जो हमारी जो ट्रिक लाइन है जिसको आपको याद रखना है वो लाइन ये है, सिंहासन पर जो है समृद्ध कुली रागनी तंबूरा बाग में कवि के साथ खेलकर योगिनी योगिनी घोड़े से सुल्तान हजरत चांद के पास जाती है। इस लाइन को याद कर कर आप देखोगे तिथि को भी मैंने जो है बढ़ते हुए क्रम में मैंने रखा है, जैसे कि पंद्रह सौ पैंसठ मतलब 1565 से लेकर जो है देखोगे कि 1500 जो है 70 है, 1590 है, 90 दो बार में है और 1595 है। जो ये पेंटिंग है क्रम वाइज बढ़ता हुआ है। बी में देखोगे कि जो है 1605 है जो है, जो कवि का जो बाग है, बाग में कवि जो है मोहम्मद कुली जी हैं वो 1700 में दो में योगिनी है और कंपोजिट और हाउस है जो है, मतलब कंपोजिट हॉर्स है, ठीक है। तो ध्यान देगा कि पैंसठ में जो है सिंहासन बैठे राजा है और 1570 में जो है समृद्ध का सिंहासन है। और देखोगे पंद्रह सौ जो नब्बे में जो है मोहम्मद कुली कुतुब शाह के सामने नृत्य है, जो एक पेंटिंग देख रहे थे आप लोग जो है। फिर नब्बे में ही पंद्रह सौ नब्बे में राग हिंदोला का रागनी पंच शिखा, पंचम शिखा जो है ये पेंटिंग है। पंद्रह सौ पंचानवे में जो है सुल्तान आदिल शाह द्वितीय तंबूरा खेलते हुए, और दूसरी पेंटिंग है उन्नीस सौ पंचानवे में भी है फारूक भीख मांग रहे, उसी पेंटिंग में ये दिखाया गया है। जो बी सेक्शन में जो है 1605 है, जिसमें बाग में कवि मोहम्मद कली को दिखाया गया है। सत्रह में जो सी में मैंने रखा है दो पेंटिंग जो है उसकी कंपोज जो है कंप, ये जैसे ये कंपोज साइड वाला है, ये हॉर्स है और जो है और योगिनी है, ये दो पेंटिंग है जो ये ट्रिक के रहेंगे। तो, तो ये क्रम बढ़ता हुआ क्रम याद कर लीजिएगा और ये लाइन याद कर कर जो है आप आसानी से को जो है याद कर सकते हैं। Okay, wish you all the best. अच्छे से जो है इसको लर्न कर लिए, यदि याद होता है तो कमेंट में जरूर लिखिए कि सर हमने याद कर लिया, ये लाइन आपके लिए कितना कारगर है।